Hey guys, welcome to our channel five star unboxing. और आज हम अनपैक करने वाले हैं बच्चों से रिलेटेड आइटम और ये है हमारा pencils का सेट। गाइस इसमें 12 pencils हैं। चलिए इसे अनपैक करते हैं। सो, मैं इसमें से पूरी 12 pencils आपकी निकाल लेती हूँ। इस तरीके की pencils हैं। गाइस हर एक pencil के साथ में आपको रबड़ भी दी हुई है। देखिए इस तरीके से बच्चों को काफ़ी शौक होता है कि रबड़ के साथ में pencils यूज़ करने का। एक तो उनको अलग से रबड़ यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती और साथ ही काफ़ी अट्रैक्टिव सी होती हैं। अब जैसे इसमें हर एक pencil में अलग अलग डिज़ाइन दिया हुआ है, इसमें हार्ट दिया हुआ है, इसमें देखिए आपको छोटा सा एक लॉइन बनाने की कोशिश की है, यहाँ पर बटरफ्लाई है, काफ़ी कलरफुल सी pencil है। गाइज ये आपकी जो रबड़ है ये अलग भी हो जाती है। इस तरीके से आप इसे पुल करेंगे तो यहाँ से अलग हो गई, अलग से भी आप यूज़ कर सकते हैं। जिसको अगर बच्चे को अगर इसे यूज़ नहीं करना है तो उसे अलग भी निकाल कर रख सकते हैं। और ये pencils भी काफ़ी कलरफुल हैं, हर एक pencil डिफरेंट है, कलर्स में भी काफ़ी अलग हैं। सो, मैं आपको एक बार इसको ना शार्प करके दिखा देती हूँ किस तरीके से ये वर्क करती है और ये कितनी इसकी क्वालिटी वाइज कैसी है। सो, ये मेरा ज्योमेट्री बॉक्स है, मैं इसमें एक बार pencil अपनी शार्प कर लेती हूँ। बहुत ही स्मूथ है, इजी टू शार्प है। देखिए मैंने आधी ये शार्प कर ली है। काफ़ी स्मूथ pencil है गाइस, बहुत इजीली शार्प हो रही है ये। सो, मेरी pencil शार्प हो गई है। मैं इसको एक बार आपको दिखाती हूँ राइट करके कि किस तरह से लिखती है। सो, ये मैंने ए बनाया है। सो गाइस काफ़ी अच्छी स्मूथ चल रही है, डार्क भी है। और मैं इसकी रबर से आपको यूज़ करके दिखाती हूँ कि किस तरीके से मिट जाती है। सो, इस तरीके से रब हो जाएगी। सो, रबर की क्वालिटी भी गाइस काफ़ी अच्छी है। देखिए पूरा का पूरा रब कर दिया है। रबर की क्वालिटी भी अच्छी है, काफ़ी बड़ी रबर्स हैं pencil के साथ में। सो गाइज ये बच्चों के लिए बहुत ही अच्छी है। बारह pencils हैं, अमाउंट भी काफ़ी अच्छा दिया हुआ है और साथ में रबर्स भी। ये आपके बच्चे के बहुत काम आएगी। अगर आप ये प्रोडक्ट बाय करना चाहते हैं तो इसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप वहाँ से बाय कर सकते हैं। अगर आपको मेरा ये प्रोडक्ट अच्छा लगा और मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.